अस्सलाम वालेकुम Grade 4, my name is Sadaf and I am your computer teacher. Students, हम लोग पढ़ रहे हैं अपना यूनिट नंबर 5 जिसका नाम है एम एस पेंट। तो स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि इमेज ग्रुप क्या होता है और इमेज ग्रुप कैसे काम करता है। तो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे कि इन्वर्ट सिलेक्शन क्या होती है और किस तरह से आप लोग अपनी पिक्चर को Cut, कॉपी और पेस्ट करते हैं। तो चलिए लेक्चर की तरफ चलते हैं। जी स्टूडेंट्स, हम लोग पढ़ रहे हैं एम एस पेंट के बारे में और हमने एम एस पेंट में पढ़े थे डिफरेंट टैब्स और डिफरेंट ग्रुप्स। तो स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर आप लोगों को याद होगा, लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था इमेज ग्रुप के बारे में। इमेज ग्रुप में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था? इमेज ग्रुप में पढ़ी थी हम लोगों ने कुछ कमांड्स जिनमें कि क्या थी, सिलेक्शन थी, क्रॉप थी, रीसाइज थी और क्या थी, फ्लिप एंड रोटेट। तो स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर आप लोगों को याद होगा हम लोगों ने पढ़ा था क्रॉप किस तरह से करना है और किस तरह से रिसाइज करना है और किस तरह से हम लोगों ने अपने इमेज को फ्लिप या रोटेट करना है। तो स्टूडेंट्स, हम लोगों ने एक और बात की थी कि सिलेक्ट के ऑप्शन में आप लोगों के पास डिफरेंट टाइप्स की ऑप्शंस होती हैं, जैसे कि आप लोग रेक्टेंगुलर सिलेक्ट करना चाहते हैं या फिर आप लोग Free फॉर्म सिलेक्शन करना चाहते हैं या फिर आप लोग इन्वर्ट सिलेक्शन करना चाहते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Free फॉर्म सिलेक्शन के बारे में और इन्वर्ट सिलेक्शन के बारे में। तो पहले बात कर लेते हैं इन्वर्ट सिलेक्शन की। इन्वर्ट सिलेक्शन क्या होती है स्टूडेंट्स? इन्वर्ट का मतलब होता है किसी चीज़ को रिवर्स कर देना, ठीक है। तो इन्वर्ट सिलेक्शन क्या होती है? इन्वर्ट सिलेक्शन आपकी सिलेक्शन को बिल्कुल रिवर्स कर देती है, यानी कि जो पार्ट आप लोगों ने सिलेक्ट किया है वो अनसिलेक्टेड है और जो अनसिलेक्टेड पार्ट है वो क्या है, वो असल में सिलेक्टेड पार्ट है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों ने एक पार्ट सिलेक्ट कर लिया, ठीक है, और उसके बाद जो अनसिलेक्टेड पार्ट है आप लोग अगर डिलीट करते हैं या क्रॉप करते हैं तो जो अनसिलेक्टेड पार्ट है उसके ऊपर जो भी एक्शन परफॉर्म होगा वो अनसिलेक्टेड पार्ट के ऊपर होगा, ना कि सिलेक्टेड पार्ट पर, ठीक है। तो चलिए करना शुरू करते हैं। जी, आप लोग अपनी स्क्रीन्स पर देख सकते हैं मेरे पास ऑलरेडी एम एस पेंट की एक विंडो खुली हुई है और यहाँ पर हमारे पास वही पिक्चर है जो कि हम लोगों ने बिल्कुल पहले लेक्चर में ड्रॉ की थी, ठीक है। जी स्टूडेंट्स, आप लोगों को इमेज नजर आ रही है। अब हम लोग इसे करेंगे सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के लिए आप लोग जाएंगे इमेज ग्रुप में। इमेज ग्रुप में कौन सा बटन है? सिलेक्ट का बटन है। सिलेक्ट के बटन के नीचे एक छोटा सा ड्रॉप डाउन है, है ना जी, इसे क्लिक किया तो अब आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग रेक्टेंगुलर सिलेक्ट करना चाह रहे हैं या फिर Free फॉर्म सिलेक्ट करना चाह रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, रेक्टेंगुलर सिलेक्ट करके तो हम लोगों ने देख लिया था ना लास्ट लेक्चर में, तो इस बार हम लोग कर लेते हैं Free फॉर्म सिलेक्शन, ठीक है।
तो स्टूडेंट्स जब हम लोगों ने Free फॉर्म सिलेक्शन सिलेक्ट की यहाँ से, तो अब आपने क्या करना है, अब आपने माउस को ड्रैग नहीं करना, अब आप लोगों ने अपने इमेज को जिसको आप लोग सिलेक्ट करना चाह रहे हैं उसको आप लोगों ने पूरा एक सर्कल बना देना या कोई भी शेप जो कि आप लोग चाहते हैं, क्योंकि ये Free फॉर्म है ना तो ये कोई भी शेप बना सकती है, ठीक है। सर्कल भी बना सकती है, रेक्टेंगल भी बना सकती है और कोई सी भी शेप भी बना सकती है। तो चलिए करना शुरू करते हैं। हम लोग कर लेते हैं अपने इस कार्टून को सिलेक्ट जो कि हम लोगों ने बिल्कुल पहले लेक्चर में बनाया था, ठीक है। तो चलिए इसे सिलेक्ट करते हैं। इस कार्टून के अराउंड अब मैं एक बाउंड्री ड्रॉ कर रही हूँ, ठीक है जी स्टूडेंट्स। तो आप लोग देख सकते हैं बाउंड्री ड्रॉ हो गई है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि हम लोगों ने इस पार्ट को इन्वर्ट सिलेक्शन के लिए सिलेक्ट करना है, ठीक है। अभी हम लोगों ने इसे सिर्फ सिलेक्ट किया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम दोबारा से जाएंगे सिलेक्ट में, ठीक है जी। आप लोग सिलेक्ट के ड्रॉप डाउन को क्लिक कीजिए जी। यहाँ पर अब आप लोगों को नजर आ रहा है इन्वर्ट सिलेक्शन, नजर आ रहा है ना जी। इन्वर्ट सिलेक्शन को जब हम लोगों ने सिलेक्ट किया तो अब इसका क्या मतलब है कि आप लोगों का इमेज जो कि आप लोगों ने सिलेक्ट किया था वो क्या हो गया है, वो इन्वर्ट सिलेक्ट हुआ है, ठीक है। यानी कि हम लोगों ने क्या कहा था, इन्वर्ट सिलेक्शन का मतलब क्या होता है, यानी कि आप लोगों की जो सिलेक्शन है वो असल में सिलेक्शन नहीं है, बल्कि जो अनसिलेक्टेड पार्ट है वो सिलेक्टेड है, ठीक है। अब हम करके देखते हैं डिलीट। डिलीट का की अपने कीबोर्ड से प्रेस कीजिए जी स्टूडेंट्स। तो आप लोगों ने जब डिलीट किया तो आप लोग देख सकते हैं कि जो बाकी का पार्ट था वो डिलीट हो गया है, लेकिन जो आपका सिलेक्टेड पार्ट था वो रह गया है। आप लोगों ने देखा किस तरह से इन्वर्ट सिलेक्शन काम करती है। तो स्टूडेंट्स हम बात कर लेते हैं कि रेगुलर सिलेक्शन क्या करती है और इन्वर्ट सिलेक्शन क्या करती है। रेगुलर सिलेक्शन में हम लोग क्या करते हैं, अगर हम लोगों ने कोई सा भी इमेज का पार्ट जो है वो उसको सिलेक्ट किया है और उसके बाद हम लोग डिलीट का बटन प्रेस करते हैं तो आप लोग देखेंगे कि सिर्फ वही पार्ट डिलीट होगा जो कि सिलेक्टेड था, ठीक है। और इन्वर्ट सिलेक्शन क्या करेगी, इन्वर्ट सिलेक्शन आपकी सिलेक्शन को बिल्कुल उल्टा कर देती है, यानी कि उसे रिवर्स कर देती है, यानी कि जो सिलेक्टेड पार्ट है वो है अनसिलेक्टेड और जो अनसिलेक्टेड पार्ट है वो है सिलेक्टेड। तो स्टूडेंट्स क्या होता है इन्वर्ट सिलेक्शन में कि जो पार्ट हम लोगों ने सिलेक्ट किया होता है अगर हम उसके बाद डिलीट का बटन प्रेस करते हैं अपने कीबोर्ड से तो उस पार्ट को वो डिलीट नहीं करता है, बल्कि उसके अलावा जो भी पार्ट आप लोगों को स्क्रीन पर नजर आ रहा होता है उससे डिलीट करता है, ठीक है। आप लोगों ने अपनी स्क्रीन पर भी देखा, अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने इन्वर्ट सिलेक्शन को परफॉर्म करके देखा था, तो क्या हुआ था स्टूडेंट्स, जो हम लोगों ने एरिया सिलेक्ट किया था वो हमारे इमेज में रह गया था, लेकिन जो बाकी का पार्ट था वो क्या हो गया था, वो हो गया था डिलीट, ठीक है। तो इस तरह से इन्वर्ट सिलेक्शन काम करती है। अब हम देखेंगे कि हम किस तरह से अपने इमेज को Cut कर सकते हैं।
जी स्टूडेंट्स, तो अब हमने देखना है कि हम किस तरह से अपने इमेजेस में से किसी पार्ट को कट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग अपनी स्क्रीन पर देखिए, ऑलरेडी एक इमेज आप लोगों को आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। जी स्टूडेंट्स, तो अब हम इसमें से एक पार्ट सिलेक्ट करेंगे और उसे हम करेंगे कट, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हमने एक बात अपने जहन में रखनी है कि अगर आप लोगों ने कट, कॉपी या पेस्ट करना है तो ये सारी चीजें हम लोग कहाँ करते हैं, ये हम करेंगे क्लिपबोर्ड ग्रुप में, ठीक है। आप लोगों को होम टैब में सबसे पहला ग्रुप जो नजर आ रहा है वो क्या है, वो है क्लिपबोर्ड ग्रुप, ठीक है। तो आप लोगों ने जो कटिंग, कॉपिंग और पेस्टिंग करनी है स्टूडेंट्स, वो हमने इस पार्ट में रहते हुए करनी है। तो हम क्या करने वाले हैं, अब हम करने वाले हैं अपने इमेज को कट, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, थोड़ा सा हिस्सा हम लोग अपने इमेज का सिलेक्ट कर लेंगे जिसको हम करना चाहते हैं कट। तो चलिए सबसे पहले सिलेक्शन शुरू करते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो मैं अब अपने इमेज में से ये जो कॉल आउट क्लाउड आप लोगों को नजर आ रहा है स्टूडेंट्स, मैं इसे सिलेक्ट कर लेती हूँ। सिलेक्ट करने के लिए हम लोगों ने क्या करना है, सिलेक्ट करने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने क्लिक करना है सिलेक्ट कमांड को, जो कि कहाँ है, इमेज ग्रुप में है। तो चलिए करते हैं। जी, सिलेक्ट कमांड को क्लिक किया और अब मैंने अपने माउस के कर्सर को ड्रैग करना शुरू कर दिया है। जी स्टूडेंट्स, और अब हम लोगों ने ये कॉल आउट क्लाउड जो है इसे हमने कर लिया है सिलेक्ट, ठीक है। अब हमने इसे क्या करना है, अब हमने करना है कट। तो स्टूडेंट्स, कट करने के लिए मैंने आपको क्या बताया था, हमने कौन से ग्रुप में जाना है, क्लिपबोर्ड ग्रुप में जाना है, ठीक है। तो क्लिपबोर्ड ग्रुप में देखिए आप लोगों को एक सीजर्स का आइकॉन नजर आ रहा है, आ रहा है ना स्टूडेंट्स। ये आइकॉन काम करता है कट करने का। जब हम लोग इसे क्लिक करेंगे तो हमारा ये वाला पार्ट जो कि हम लोगों ने सिलेक्ट किया है वो हो जाएगा कट। तो चलिए करके देखें। जी स्टूडेंट्स, जब हम लोगों ने इस बटन को क्लिक किया तो आप लोग देख सकते हैं कि जितना पार्ट हम लोगों ने सिलेक्ट किया था वो क्या हो गया है, वो कट हो गया है और उसकी जगह पर वाइट ब्लैंक स्पेस आ गई है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इस तरह से आप लोग अपने इमेज का छोटा सा हिस्सा कट कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, अब हम देखेंगे कि हम किस तरह से कॉपी और पेस्टिंग करते हैं। तो चलिए देखते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो हम लोगों ने देखा कि किस तरह से हम लोग अपने इमेज को कट कर सकते हैं। अब हम देखेंगे कि किस तरह से हम लोग अपने इमेज में से किसी पार्ट को कॉपी या पेस्ट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो स्टूडेंट्स, जब हमने कॉपी या पेस्टिंग करनी है वो भी हमने कौन से ग्रुप में करनी है, वो हमने करनी है क्लिपबोर्ड ग्रुप में, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हम लोगों ने करना है उस पार्ट को सिलेक्ट जिसको कि आप लोग कॉपी करना चाहते हैं अपने इमेज से, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग अपनी स्क्रीन्स पर देखिए, आप लोगों को ऑलरेडी एक इमेज ओपन हुआ हुआ नजर आ रहा है आपकी एम एस पेंट में, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, इसमें से हम लोगों ने किसी पार्ट को कर लेना है कॉपी। तो चलिए देखते हैं किस तरह से करेंगे।
जी स्टूडेंट्स, तो मैं इस कार्टून को कर लेती हूँ सिलेक्ट। सिलेक्ट किस तरह से करना है? सिलेक्ट करना है हम लोगों ने इमेज ग्रुप में जाकर सिलेक्ट ऑप्शन से, ठीक है। तो सिलेक्ट ऑप्शन को जब मैंने क्लिक किया और अब मैं अपने माउस के कर्सर को ड्रैग करना शुरू करूंगी जहां तक कि मैं अपनी इमेज के पार्ट को सिलेक्ट करना चाहती हूँ, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों ने देखा कि हम लोगों ने इस कार्टून को कर लिया है सिलेक्ट, ठीक है। अब मैं इसे कॉपी करना चाहती हूँ, यानी कि मैं इसका एक डुप्लीकेट बनाना चाहती हूँ। तो उसके लिए मैं क्या करूँगी, उसके लिए हमें जाना पड़ेगा क्लिपबोर्ड ग्रुप में, ठीक है। तो क्लिपबोर्ड ग्रुप में जाइए जी, कट के ऑप्शन के बाद आप लोगों को एक और आइकॉन नजर आ रहा होगा जिसका नाम है कॉपी, ठीक है। तो इस बटन को जब हम लोगों ने क्लिक करना है तो हमारा ये वाला पार्ट जिसको हम लोगों ने सिलेक्ट किया है वो क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, वो हो जाएगा कॉपी, ठीक है। तो अब इस बटन को क्लिक किया तो स्टूडेंट्स जो पार्ट हम लोगों ने सिलेक्ट किया था वो कॉपी हो चुका है। लेकिन स्टूडेंट्स, अगर आप लोग अपने इस पार्ट का डुप्लीकेट अपनी पिक्चर पर पेस्ट करना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें करना पड़ेगा पेस्ट, ठीक है। पेस्ट किस तरह से करेंगे जी, क्लिपबोर्ड में देखिए आप लोगों को एक बटन नजर आ रहा है पेस्ट का, आ रहा है ना। तो इस पेस्ट बटन को आप लोगों ने कर लेना है क्लिक और स्टूडेंट्स आप लोग देख सकते हैं कि आपकी इमेज पर एक और कार्टून कॉपी होकर पेस्ट हो चुका है, ठीक है। जैसे हम लोगों ने पहले अपनी इमेज के किसी पार्ट को कट किया था, अब हमने कॉपी करके पेस्ट करके देखा है। तो स्टूडेंट्स आप लोग पेस्ट फ्रॉम भी कर सकते हैं, आप लोग अपने कंप्यूटर में मौजूद कोई से भी इमेज पेस्ट कर सकते हैं अपने इस इमेज पर। तो चलिए वो भी करके देखें। जी स्टूडेंट, सबसे पहले क्लिपबोर्ड पर जाइए जी, तो आप लोगों को एक पेस्ट बटन नजर आ रहा है, आ रहा है। उसके नीचे एक छोटा सा ड्रॉप डाउन बटन है, इस ड्रॉप डाउन बटन को क्लिक कीजिए। जब हम लोगों ने इस ड्रॉप डाउन बटन को क्लिक किया तो आप लोगों के पास दो ऑप्शंस हैं, पेस्ट और पेस्ट फ्रॉम। दो ऑप्शंस नजर आ रही हैं ना स्टूडेंट्स। तो हम लोगों ने करना है पेस्ट फ्रॉम। पेस्ट फ्रॉम को जब मैं क्लिक करती हूँ तो आप लोग देखते हैं कि आपके पास एक नई विंडो अपीयर हो गई है, ठीक है। अब ये विंडो हमें हमारे कंप्यूटर से कोई सा इमेज उठाकर यहाँ पेस्ट करने में हेल्प करेगी। तो स्टूडेंट्स आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ मेरे पास कुछ ऑलरेडी इमेजेस हैं जिसको कि मैं यहाँ अपने एम एस पेंट वाली विंडो में पेस्ट करना चाहती हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ से हम कोई सी भी पिक्चर को सिलेक्ट कर लेते हैं और हम करेंगे ओपन बटन को क्लिक। आप लोगों को नजर आ रहे हैं राइट साइड पे दो बटन्स, ओपन और कैंसिल। तो स्टूडेंट्स अगर आप लोग इस प्रोसेस को कैंसिल करना चाहते हैं तो हम कौन सा बटन क्लिक करेंगे, हम क्लिक करेंगे कैंसिल का बटन। लेकिन अगर आप लोग इस पिक्चर को अपने इमेज पर पेस्ट करना चाहते हैं तो हमने क्या करना है, हमने करना है बटन ओपन को क्लिक, ठीक है। तो चलिए बटन ओपन को क्लिक करते हैं।
जी स्टूडेंट्स, जब हम लोगों ने इस बटन को क्लिक किया तो आप लोग देख सकते हैं कि आपकी एम एस पेंट की विंडो में जो पिक्चर हम लोगों ने अभी-अभी अपने कंप्यूटर से ओपन की है वो यहाँ पेस्ट हो चुकी है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स आज हम लोगों ने क्या देखा, इन्वर्ट सिलेक्शन क्या होती है, किसी इमेज को किस तरह से आप लोग कट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं और पेस्टिंग किस तरह से करते हैं। तो स्टूडेंट्स इन सारी कमांड्स की आप लोगों ने अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लेनी है। नेक्स्ट लेक्चर तक अपना ख्याल रखिएगा स्टूडेंट्स। अल्लाह हाफिज़।